Bihar में लगातार अफसरशाही को लेकर सवाल उठते हैं तो पिछले दिनों Bihar विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने भी इस मामले को लेकर सरकार को घेरा है। एक बार फिर से वही बातें निकलकर सामने आई है, जहां चाहे वो मदन सहनी हो या सरकार के अन्य लोग हों, लगातार अफसरशाही को लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं। ऐसे में अब एक बार फिर से भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष सुरेश रंगूट ने भी इस मामले को लेकर कहा है कि मुख्यमंत्री से इस मुद्दे पर बातचीत हुई है और पिछले दिनों Bihar भाजपा के कई नेताओं ने इस पर बयान दिया था। वही आपको बता दें कि Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री के बेटे ने भी अनशन पर बैठने की बात कही थी। अब एक बार फिर से जब ये सवाल उठने लगे हैं तो कहीं ना कहीं भाजपा अब इस पर नकेल कसने जा रही है। एक तरफ जहां भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने कई मुद्दों को लेकर साफ तौर पे बोला है, वहीं अब कई मंत्री और सरकार में शामिल कई लोग जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आसपास रहते हैं, उन लोगों ने भी सरकार में अफसरशाही को लेकर सवाल खड़े किए हैं। तो एक बार फिर से सवाल उठता है कि अफसरशाही को लेकर इस तरीके से मामला निकल कर सामने आ रहा है, अफसरों की रवैया जो सामने आ रही हो, कहीं ना कहीं एक बार फिर से नीतीश कुमार और भाजपा के बीच इस मुद्दे को लेकर भी रिश्ते खराब होने के संकेत मिल रहे हैं। वहीं अगर दूसरी तरफ बात करें तो भाजपा के कई नेता जो केंद्र नेतृत्व से इसकी शिकायत कर चुके हैं। साथ ही साथ खबर तो ये भी है कि भाजपा के कई नेताओं ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से इसको लेकर मुलाकात के लिए समय भी मांगा है, लेकिन समय अभी तक नहीं मिल पाया है। पिछले दिनों मंत्री जीवेश मिश्रा की गाड़ी रोकी गई थी, उस समय भी खासा बवाल हुआ था। अब एक बार फिर से वही सारी बातें निकलकर सामने आ रही हैं, तो कहीं ना कहीं अब भाजपा के अंदर इस बात की हलचल चल रही है, इस बात की खलबली मची हुई है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अफसरों के बदौलत सरकार तो चला रहे हैं, लेकिन अफसर सरकार में जो लोग हैं उनकी ही बातें को नहीं सुनते हैं। अब ऐसे में बड़ा सवाल तो यही हो रहा है कि भाजपा के जब उपाध्यक्ष ने उत्तर प्रदेश में इस मामले को लेकर बयान दिया है, तो कहीं ना कहीं ये बात अब Bihar से उत्तर प्रदेश तक पहुंच चुकी है और केंद्र नेतृत्व के पास भी ये बात पहले ही पहुंच चुकी है। अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पिछले दिनों ही लॉ एंड ऑर्डर को लेकर बैठक कर रहे थे और उसी दरमियान ये सारी बातें निकल कर सामने आई। कई लोगों ने इस पर अपनी बयानबाजियां की हैं। अब देखने वाली बात ये होगी आने वाले दिनों में इस मामले को लेकर मुख्यमंत्री कैसे निपटते हैं और खासकर तब जब सहयोगी दल भी इस मामले को लेकर मुख्यमंत्री को घेर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं भाजपा अब मुख्यमंत्री को इस मुद्दे पर घेरने वाली है।
अन्य मामले अब फिर से एक बार पीछे छूटने वाले हैं, ये मामला फिर से तूल पकड़ेगा।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।